नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैन धर्मा सनमार्ग सोम बार यानि भगवान सिप का दिन सोम यानि चंद्रमा और इस दिन सुबह उठकर भगवान सिप की अगर पूजा करें उनका दर्सन करें सिप चालीसा का पाठ करें सिवास्टक का पाठ करें भोले नात का दिल बहुत कोमल है इसलिए उन्हें प्रसंद करना भी आसान है और इनकी पूजा में किसी भी तरह की गलती भोले नात को पसंद नहीं आती भले ही आप सिंपल तरीके से पूजा करें लेकिन गलती ना करें इसी लिए उनकी पूजा में कुछ खास बातों का ध्यान भी रखना चाहिए सिप जी को अलग तरह के पुस्प और प्रसाथ पसंद है और ऐसी माननेता है कि भगवान सिप के लिए केतकी का पुस्प कभी न चढ़ाएं और साथ ही उन्हें तूलसी के पत्ते भी मतर पित करें और संख से जल भूल कर भी मत चढ़ाईएगा वरना बुरी तरह आपको परि सिंख से बाहर आने के लिए क्या करें अगर सत्तु विरोधी ज्यादा परिशान करें तो क्या करें और सिपजी को अपनी मन्नत के अनुसार क्या रपीद करें कि आपकी तमाम प्रिशानी समापत हो जाएं दूचलिए सुरौब करते हैं सबसे पहली बात तो आप अगर करजों से परेशान हैं अगर जीवन में धन की समस्या जादा परेशान करें तब एक छोटा सा काम करें आपके घर के आसपास अगर बर्गत का पेड़ है बटबरिशी जिसको कहते हैं अगर बर्गत का पेड़ है तो एक लोटा जल में सोम बार की सुवई ये काम करना है आपको एक लोटा जल में पिसा वचावल एक चुटकी एक चुटकी हल्दी डाल कर बर्गत के नीचे बटके स्वर महादेप का नाम लेकर अर्पित कर दें और उनसे प्रातना करें कि जीवन में जो करजों की समस्या है जो धन की समस्या है वो दूर हो जाए और आप घर चले आए थोड़ा सा बट बिश का जड़ लेकर इस जड़ को लाल धागे में अच्छे से बांद कर अपने पास रख ले चाहें तो धारन कर सकते हैं पहन सकते हैं गले में बाह में या फिर अपने पर्स में अपने बैग में अपने धन के अस्थान पे रख ले धन की मुश्किले समाप्त हो जाएगी कर्ज से अतिसिग्र मुक्ति मिल जाएगी जब कर्जों से मुक्ति मिल जाए तब इस बरगत के पेड़ की जर को कहीं पास की मिट्टी में दबा दीजिएगा अब सिप जी हैं फोले भंडारी बहुत जल्दी प्रसन्न भी होते हैं बहुत जल्दी नाराज भी होते हैं लेकिन जीवन में कभी कभी सत्व ब्रोधी इतने परिसान करते हैं कि आप हार जाते हैं तो ऐसे कठिन समय में सिभ जी के स्रवज़न में आईए क्योकि सिभ जी सर्वे सर्वा है इनके स्रवं में जो भी आता है उसके जीवन की हर मन्नत पूरी हो जाती है और अगर आप चाहते हैं जीवन में खूब पैसा है आपके सनी समंदी कोई पीड़ा है तब समी पत्र समी का पेड़ होता है ना उसका पत्ता जो स्वर्ण के समान माना जाता है अगर सिबलिंग पर एक लोटा जल अरपीद करके समी पत्र अरपीद करें तो जीवन के सारे कस्ट ही मिट जाते हैं वैसे तो बिल पत्र सिब जी को बहुत प्री है लेकिन समी पत्र सनी देप के कस्टों से राहू केत्व की परिसानियों से पिड़ाओं से मुग्दी लिलाता है और सोम बार का जब दिन हो तो भला हम नंदी जी को गौ माता को कैसे भूल जाए तो सोम बार के दिन गौ माता को आप कुछने कुछ खिलाईए जरूर अपने हाथों से आप मंदिर जाएंगे वैसे करोना वायरस का वक्त है तो अपने घर में ही पूजा करें और लेकिन जो टोटका है न वो आप घर में नहीं कर सकते तो टोटका आपको घर से बाहर निकल के करना होगा तो आईए जानते हैं एक छोटा सा परियोग कभी कभी क्या होता है जिवन में कष्ट बढ़ जाते हैं लगता है अब बस एक ही रास्ता है कि उपर वाले को ही गले लगा ले लेकिन घबराईये मत आज हम आपको उन परिसानियों से बाहर निकलने के रास्ते बताएंगे अगर आपके घर में कोई लंबे समय से बिमार है या आपका ही स्वास्त गरबर रहता है तो सिप जी को एक लोटा जल में आप कुसा एक प्रकार का घास होता है कुस घास आपने सुना होगा पहले जवाने में पुजा पाट में यूज़ता था अभी भी होता है तो कुस घास को थोरे से जल में लेकर सिप लिंग पर अरपित कर दे घास भी डाल दीजिएगा सिप लिंग पर जीवन के सारे कस्ट मिट जाएंगे एनि रोग, सोक, रिन, करजे, सत्त्रू सबसे मुक्ति मिल जाएगा सिप जी को मनाना बहुत आसान है आज हम आपको बहुत सारे प्रियोग बताएंगे आप अपनी सुभिधा नुसार अपनी मननत के नुसार पुजा कीजे और अपने मननत के नुसार सिप जी से बर मांगिए कभी कभी क्या होता है घर परिवार में कलाकलेस बढ़ जाते अपने ही किसी को नहीं पहचानते आपको लगता है किसी नहीं कुछ कर दिया है आपको लगता है जीवन अब बहुत कस्ट में है आपको लगता है अपने ही दुस्मन हो गया है कोई किसी को नहीं पहचान रहा अभी तक प्रेम था अभी जब कस्ट ज्यादा हो 11 दाना काली मिर्श के ले लें इसको कूट लें पॉडर यूज नहीं करना कूट लें अब कच्छे दूद में इसको डाल कर सिविलिंग पर अर्पीत कर दें उसके बाद एक लोटा जल अर्पीत कर दें सत्रू भरदी सांथ हो जाएंगे तीन सोंबार लगातार कीजिए आपके जीवन के कस्ट मेड जाएंगे घर में नहीं करना है पासके मंदिर में जाके कीजिएगा करोना वायरस का वक्त है अगर मंदिल खुला है तो ठीक है नहीं खुला है तो लॉकडाउन समाप्त होने दीजे फिर कर लीजेगा ये परियोग सोंबार के दिन ही करना है इस बात का ध्यान में रखिएगा कभी कभी क्या होता है आप मंदिल नहीं जा पा रहे हैं बहुत बार महिलाएं नहीं जा पाती हैं घर में रहती हैं बहुत सारे काम हैं उनके पास समय नहीं है एक घंटा भगवान की भक्ती के लिए बहुत सारे काम होते हैं तो ऐसे में क्या करेंगे जब आपको लगे कि अप लाल पेन या फिर लाल चंदन से इस भुजपत्र या कागज पर लिख दें अब इसके ऊपर आप थोरा सा सहद लगा दें आपके सत्रू के नाम में जितना भी अक्छर है उतना ही काली मिर्चिस कागज पर रख दें इसके बाद इसको जला दें सत्रू सांथ हो जाएंगे आपको कस्ट नहीं बहुंचाएंगे एक बार में कम मिलेगा रहात तीन बार लगातार कीजिए तीन निल लगातार भी कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है तो सिप्जी को क्या रप् Mm, के जीन के कस्टी मिड़ जाएं? आईए जानते हैं पहले विस्तार से फिर आर बात करेंगे सिप्जी यह निस्पुलिंग पर जब आप जल अरपित कीजिएगा तो जल अरपित करने से स्वभाब सांथ होता है केसर सिबलिंग पर अर्पित करने से हमारी सौम्यता बढ़ती है चीनी यानि सक्कर अर्पित करने से सक्कर से भी से करने से सुख सम्रिद्धी बढ़ता है सिबलिंग पर अगर इत्र अर्पित करें तो विचार पवित्र होते हैं गलत कारी की तरफ हमारा मन नहीं जाता अगर दूद और दही यानि पहले दूद अगर अरपित करें तो आपका स्वास्त अच्छा रहता है बिमारियां दूर रहती है दही अरपित करने से सोभाव गंभीर होता है जीवन में आने वाली परिसानियां दूर होती है घी अरपित करने से हमारी सक्ति बढ़ती है संतान की प्राप्ति होती है संतान का डिवलप्मेंट होता है चंदन अर्पित करने से हमारा ब्यक्तित तो आकरसक होता है और इससे हमें समाज में मान सम्मान यस मिलता रहता है अगर सिबिलिंग पर सहद अर्पित करें तो हमारी वानी में मिठ खास आती है और इसी वानी के दम पर हमारे सत्रू भी मित्र बन जाते हैं भांग अरपित करने से हमारी जो कमिया हैं हमारी जो बुराईया हैं वो समाप्थ हो जाती है और जीवन की परिशानी पीडाओं से मुक्ति मिलती है सिबलिंग पर अगर आप मूंग हरा मूंग अर्पित करें तो आप की ऐसी कोई भी कामना नहीं रहेगी जो पूरी ही ना हो यानि मूंग अर्पित करने से सिबजी अतिसिगर परसंद होते हैं अगर सिबलिंग पर आप तिल अर्पित करते हैं जल में डाल कर तो सभी परकार के कलेश मिठते हैं पित्री दोस सांथ हो जाता है मानसिक सालिरिक स्वास्त अच्छा रहता है अगर सिबलिंग पर आप गेहूं अरपित करें तो ऐसा करने से मान बढ़ता है संतान का सुक बढ़ता है जो भी आप अरपित कर सकते हैं सिब जी परसन्न होते हैं अगर long अरपित किया जाए sibling पर तो राहू केतु की परेसानियों से मुक्ती मिलती है राहू केतु सांथ हो जाता है sibling पर अगर अक्षग अरपित किये जाएं तो ऐसा प्रकरने से आपके जीवन में देवी लक्षमी की कृपा बढ़ती है फल अरपित करने से जीवन में आपके कभी किसी चीश की कमी ही नहीं रहती अक्षे फल की प्रापřती होती है अगर आप जब भी सिपजी की पूजा करें तो सबसे अंत में दक्षिना जरूर अर्पित करें एक पान के पत्ते पर एक सिक्का रख ले लॉंग इलैची थोरी सी मीठी बस तू रख कर अर्पित कर दे कमल कपुस पर अर्पित करें तो जीवन में ऐसी कोई भी चीज नहीं मनो कामना ऐसी कुछ हो ही नहीं सकती जो आपकी पूरी ना हो सिब जी को आप फूलों का स्रिंगार कीजिए सिब जी बहुत प्रसंद होते हैं और आपके जीवन में भी यस बैभब बढ़ता है सत्तुर विरोधी जादा परेसान करें तो सिबलिंग पर लाल गुढ़ल के पुस्प अरपित करें तो सत्तुर विरोधी सांथ हो जाते हैं वैसे बेले का पुस्प अरपित करने से जीवन में खुसियां आती हैं और जीवन महता रहता है एक बात हमेशा ही याद रखेगा तो थी अपनी मननत के नुसार अपनी सुबिधा नुसार आप सिबलिंग पर क्या अरपित करें ये सभी चीज़ें आप घर में भी अरपित कर सकते हैं पर जो हमने आपको टोटका बताया वो मंदिर जाके करना है और जब आप सोमबार के दिन साम के वक्त पास के किसी भी सिबजी के मंदिर में जाकर एक दीपक जला दे सरसों के तेल का भी जला सकते हैं घी का भी जला सकते हैं उसमें दो लॉंग डाल कर तो जीवन के जो भी आपके मनो कामना है वो पूरी हो जाती है फिलाल आपसे विदा लेते हैं हरहर महादेव धन्यवाद